How is the Josh? High, sir. How is the Josh? High, sir. I said, how is the Josh? High, sir.
So hello friends and welcome to our channel eduentainment. तो फ्रेंड्स आज हम करने जा रहे हैं एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक चैप्टर 6 triangles का, वो है Areas of similar triangles. इसका आज हम कॉन्सेप्ट समझे, इसका हम प्रूफ देखेंगे और ये क्या है हम समझेंगे, और इसके हम तीन एग्जाम्पल्स देंगे। एक एग्जाम्पल है इंपॉर्टेंट इलस्ट्रेशन है और दो एक्सरसाइज 6.4 के एग्जाम्पल है, वो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उससे आपको ये जो कॉन्सेप्ट है Areas of similar triangles वो पूरी तरह अच्छे से क्लियर हो जाएगा। और स्टूडेंट्स आपको एग्जाम के रिलेटेड जैसे भी क्वेश्चन पूछेंगे इसके रिलेटेड आपको आ ही जाएंगे, ये मेरी आपकी गारंटी है। और स्टूडेंट्स आपको ऐसे वीडियोस लगातार देखने हैं तो सोच क्या रहे हो, जल्दी से नीचे जाओ, रेड बटन सब्सक्राइब बटन को जल्दी से जोर से क्लिक करो और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, हमारी कम्युनिटीज के साथ जुड़ जाओ और हमारे साथ स्टैंडर्ड 10 की पढ़ाई करो। सो स्टूडेंट्स अब हम प्रूफ सीखते हैं। क्या है, हमको प्रूफ क्या करना है। पहले हमको क्या दिया हुआ है कि ABC is similar to PQR, दो triangles दिए हैं, हमको बोला है कि ABC is similar to PQR। हमको प्रूफ ये करना है कि area of ratio of area of triangle ABC upon area of triangle PQR, ये दोनों triangles का एरिया का जो रेशियो होगा वो इक्वल होगा AB upon PQ the whole square, BC upon QR the whole square, AC upon PR the whole square, मतलब is equals to square of the corresponding sides of their triangles. तो स्टूडेंट्स बेसिकली क्या कहना चाहते हैं इसमें, हमको क्या प्रूव करना है कि मतलब ये ट्राइंगल का ये हमारा साइड AB और ये वाला ट्राइंगल का हमारा ये वाला side PQ, AB upon PQ, जब ये दोनों साइड का हम जब रेशियो ले रहे हैं और उसका हम स्क्वायर करेंगे तो हम ये दोनों ट्राइंगल का जो एरिया है उसका हमको रेशियो मिल जाएगा। मतलब area of triangle ABC upon area of triangle PQR is equals to AB upon PQ the whole square, BC upon QR the whole square and AC upon PR the whole square. ठीक है, आपको ध्यान से ये समझना होगा, ये आपको हमको क्या करना है वो समझ में आएगा तो आपको आगे प्रूफ करने में मदद मिलेगी। तो स्टूडेंट्स इसका प्रूफ भी बहुत ईजी है, तो स्टेप बाय स्टेप हम इसका प्रूफ देखते हैं। ठीक है, तो पहले क्या करेंगे कि given triangle ABC is similar to PQR, ये हमको गिवन है। ठीक है, देयरफॉर इससे हम क्या कंक्लूड कर सकते हैं कि AB upon PQ is equals to BC upon QR is equals to AC upon PR by CPST। ये हम इससे हम ये कंक्लूड कर सकते हैं। हमने ये theorem पहले पढ़ लिया, अगर आपने ये वीडियो नहीं देखा ये theorem वाला, ये उसको मैंने प्रूव किया है, तो आप हमारे आई बटन में जाके आप वो वीडियो हमारे जरूर देख सकते हैं। ठीक है, अब हमने क्या किया कि एरिया ऑफ को भी triangles का एरिया फाइंड करना है तो हम उसकी फॉर्मूला क्या है कि half into base into altitude. तो हमने बेस तो है हमारे पास, तो हमने एल्टीट्यूड एक ड्रॉ कर लिया है AN और हमारे इस ट्राइंगल में PM। ठीक है, तो हमारे ये ट्राइंगल का एरिया क्या होगा, half into AN into BC, और इस ट्राइंगल क्या होगा, half into PM into QR। ठीक है, तो हम स्टेप बाय स्टेप जा रहे हैं, बहुत ईजी है। ठीक है, अब हम क्या करना है कि इसका हमको रेशियो लेना है ये दोनों एरिया का, तो हम रेशियो ले लिया area of triangle ABC upon area of triangle PQR which is equals to AN upon PM into BC upon Q, क्योंकि हाफ हाफ हमारा कैंसिल हो जाएगा। ठीक है, अब क्या करना है कि इन ट्राइंगल ABN ये वाला ट्राइंगल और इन ट्राइंगल PQM ये वाला ट्राइंगल, ये वाला ट्राइंगल की बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है। Angle M is equals to angle N, Q दोनों 90 डिग्री है, ठीक है। दूसरा angle B is equals to angle Q Q, ये दोनों ट्राइंगल सिमिलर है, ठीक है। मैंने दोनों रीजंस दे दिया है। For by A A similarity, angle angle similarity हम क्या बोल सकते हैं कि ABN is similar to PQM, ये दोनों ट्राइंगल सिमिलर है, ठीक है। अब ये दोनों ट्राइंगल सिमिलर है तो उससे हम बाय CPST क्या बोल सकते हैं कि AB upon PQ is equals to BN upon QM is equals to AN upon PM, ये इससे हम ये कंक्लूड कर सकते हैं। अब ध्यान से देखोगे आप तो AN upon PM यहाँ पे है, ठीक है। अब इसको हमको क्या रिप्लेस कर रहे हैं, इसको हम AB upon PQ से रिप्लेस कर देंगे। क्यों करेंगे कि आगे आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो क्या बोल सकते हैं कि बाय इक्वेशन 3 and 2, मैंने लिखा है 2 and 3, क्या होगा, area of triangle ABC upon area of triangle PQR is equals to AN upon PM के बजाय AB upon PQ into BC upon QR, ठीक है। तो आप समझ आ रहे हैं ये स्टेप बाय स्टेप। तो हमारा इसको हमने 4 मान लिया। अब आप ध्यान से देखिए यहाँ पे बाय CPST हमने जो ये 1 दिया है जिसको कि BC upon QR is equals to AB upon PQ, तो AB upon PQ को मैं BC upon QR से रिप्लेस कर सकता हूँ, तो ठीक है स्टूडेंट्स। तो हम क्या करेंगे कि देयरफॉर यहाँ से हम यहाँ पे ला के यहाँ पे लिख रहा हूँ मैं, देयरफॉर क्या होगा, area of triangle ABC upon area of triangle PQR is equals to BC upon QR into BC upon QR, ठीक है। क्योंकि हमारा ये दो ट्राइंगल सिमिलर इसलिए हमने AB upon PQ को BC upon QR से रिप्लेस कर सकते हैं, ठीक है। अब क्या होगा, ये is equals to BC upon QR the whole square, ठीक है। तो हमारा अब हमको क्या बोला है कि तीनों तीन प्रूव करना है, तो यही सिमिलर मेथड हम जब अप्लाई करेंगे, अब हमको ये ट्राइंगल के बजाय ये ट्राइंगल लेना पड़ेगा, फिर एक यहाँ से ये बेस मान के यहाँ पे एक और एल्टीट्यूड बनाना पड़ेगा। तो ऐसे हम सिमिलरली ऐसे ही हमको प्रूव करना होगा और हमको ये तीनों तीन मिल जाएगा, BC upon QR the whole square मिलेगा हमको, AB upon PQ the whole square मिलेगा और AC upon PR the whole square मिलेगा। मेथड हमारी सेम रहेगी, तो ठीक है। तो यहाँ से हम डायरेक्ट बोल सकते हैं, यहाँ तक हमको प्रूव करना है और फिर हमको similarly we can prove that area of triangle ABC upon area of triangle PQR is equals to AB upon PQ the whole square और is equals to AC upon PR the whole square, ठीक है। तो स्टूडेंट्स हमारे हो गया ये एरिया ऑफ सिमिलर triangles का theorem और उसका हमने प्रूफ कर लिया। अब हम इसका एप्लीकेशन देखेंगे, तो इसके लिए हम तीन एग्जांपल्स देखेंगे, एक इलस्ट्रेशन है और दो 6.4 एक्सरसाइज के सम्स है। ये तीनों दिन बहुत इंपॉर्टेंट सम्स है, इससे आपको पूरा कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो जाएगा और इसको एग्जाम में पूछने का चांसेस भी बहुत ज्यादा है। तो स्टूडेंट्स अब हम नेक्स्ट वो तीन एग्जाम्पल सॉल्व।
तो स्टूडेंट्स आपने क्वेश्चन तो पढ़ लिया होगा। अब क्वेश्चन हमको क्या दिया है कि ये ट्राइंगल दिया है ABC, और हमको बोला है कि XY एक लाइन है जो AC के बिल्कुल पैरेलल है, और इस XY वजह से ये जो ट्राइंगल है वो दो इक्वल एरिया में बढ़ जाता है, ठीक है। तो हमसे इससे हम दो कंक्लूजन निकाल सकते हैं कि पहले हमको दिया है कि XY is parallel to AC, ये हमको दिया, और दूसरा हमको क्या दिया है कि एरिया ऑफ XBY, ये ट्राइंगल का एरिया जो है वो हाफ ऑफ triangle ABC, क्योंकि XY वजह से ये जो ट्राइंगल है वो दो इक्वल एरिया के इक्वल एरिया में बढ़ जाता है, ठीक है। तो हम इससे ये कंक्लूजन भी निकाल सकते हैं। ये दोनों चीज हमको गिवन है। अब हमको सॉल्यूशन भी आगे बढ़ते हैं। पहले हम क्या करेंगे कि आप देख पा रहे हैं कि हमको क्या दिया कि ये दोनों लाइन पैरेलल, ठीक है। तो ये ट्रांसवर्स हो गया हमारा, तो हम स्टैंडर्ड लाइन में तो हमको सीखा ही है, ये एंगल और ये एंगल सेम हो जाएगा, और ये एंगल ये एंगल, क्यों, करस्पॉन्डिंग एंगल्स, ठीक है। तो angle x equals to angle A और angle y is equals to angle C, corresponding angles, ठीक है। तो बाय ए ए सिमिलरिटी क्या हो जाएगा कि हमारा ये ट्राइंगल ABC, ये whole triangle is similar to triangle XBY। तो हमको इससे हम ये कंक्लूजन निकाल सकते हैं। अब ये हमको मिल गया है और हमारा अपना एरियाज हमको रेशियो का हमको क्या फाइंड करना है कि XA upon AB का हम क्या अपने ये XA upon AB ये रेशियो क्या होगा, ये हमको फाइंड करना है, ठीक है। तो सुनो, अगर ये दो ट्राइंगल हमारे सिमिलर है तो हमने अभी theorem पढ़ा है, क्या होगा कि area of triangle XBY upon area of triangle ABC, इसका जब हम रेशियो लेंगे वो होगा XB upon AB the whole square. ये दूसरे भी होगा पर ये भी हमारा होगा जनरल, हमको काम इसका ही है इसलिए हमने ये एक ही लिखा है, बाकी और दो होंगे, BC upon BY the whole square होगा और AC upon XY the whole square भी होगा, पर हमको काम इसका ही है तो हमने एक ही लिया है। क्यों ये होगा? क्योंकि हमने अभी भी इसको theorem पढ़ा भी है और उसको प्रूव भी किया है, ठीक है। अब क्या होगा कि area of triangle XB upon area of triangle ABC क्या है, यहाँ से देखो ये area of triangle XBY XYB है, मैं यहाँ से area of triangle ABC को नीचे ले आता हूँ तो हाफ हो जाएगा, ठीक है। तो मैंने लिखा ही है हाफ the whole square नहीं आएगा, सॉरी, ठीक है। तो ये इसके बजाय मैंने हाफ लिख लिया is equal to XB upon AB the whole square. ये स्क्वायर यहाँ पे आएगा मतलब रूट हो जाएगा, मतलब XB upon AB is equal to 1/√2। अभी क्या कर रहा हूँ मैं, सिंपल सी 1 माइनस 1 माइनस दोनों आगे कर रहा हूँ, इसको भी 1 से माइनस करो, इसको भी 1 से माइनस होगा, तो क्या होगा इससे आप देख सकते कि AB minus XB upon AB is equal to √2 minus 1 upon √2 into √2 into √2। ये आप करना चाहे तो कर सकते हैं, ये इसको जनरली हम करते हैं, प्रीफर करते हैं। यहाँ पे नीचे इरेशनल नंबर को हम नहीं रहने देते, उसको हम रेशनल करने की कोशिश करते हैं। आप नहीं भी करेंगे तो भी चलेगा, ठीक है। अब A B minus X B क्या होगा, A B minus X B क्या होगा कि एक्स हो जाएगा जो हमको चाहिए, तो हमको एक्स ए मिल गया अपॉन ए बी तो है is equals to ये दोनों मल्टीप्लाई हो जाएगा तो 2 माइनस √2 अपॉन 2, तो ये हमारा आंसर हो गया, ठीक है। आप ये करना चाहेंगे तो कर, नहीं तो आप नहीं भी करेंगे तो भी चलेगा, ठीक है। तो स्टूडेंट्स ये बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है, इससे आपको कॉन्सेप्ट थोड़ा क्लियर होता है कि कैसे हमारा काम होता है, ठीक है। अब और दो एग्जाम्पल करते हैं, वो है एक्सरसाइज 6.4 के दो एग्जाम्पल, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है, ठीक है।
तो स्टूडेंट्स अब हम करते हैं, आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब हम करते हैं एक्सरसाइज 6.4 का क्वेश्चन नंबर 3, वो आपने पढ़ ही लिया होगा। उसमें हमको क्या बेसिकली दिया है कि एक ट्रेपेजियम दिया है और हमको बोला है कि वो जो ट्रेपेजियम के डायगोनल्स है वो ओ पे इंटरसेक्ट करते हैं, ठीक है। तो हमको प्रूव क्या करना है कि area of triangle ABC upon area of triangle DBC, ये ट्राइंगल और ये ट्राइंगल, ये पूरा ये जो होगा वो इक्वल होगा A O upon BO का, ये हमको प्रूव करना है, ठीक है। अब हम सीधा इसका सॉल्यूशन पे आते हैं। एरिया ऑफ triangle ABC, हमने कोई भी ट्राइंगल का एरिया फाइंड करना, हमने पहले भी हमने बताया था, कोई भी ट्राइंगल का एरिया फाइंड करना है तो हमको बेस चाहिए और एल्टीट्यूड चाहिए, ठीक है। तो एल्टीट्यूड हमने ड्रॉ कर लिया है, इस ट्राइंगल का AN और ये पूरा ट्राइंगल का DN, ठीक है। तो एरिया ऑफ triangle ABC क्या होगा, half into AN into BC, ठीक है। और ये ट्राइंगल का DBC का एरिया ऑफ DBC क्या होगा, half into DM into BC, ठीक है। तो हमको ये दो एरिया हमको बताया और इसको हमने डायरेक्टली रेशियो में लिख लिया है। अब क्या होगा कि ये हाफ हाफ और ये BC BC cancel हो जाएगा, ठीक है। तो therefore area of triangle ABC upon area of triangle DBC is equals to AN upon DM, ये हमारा 1 हो गया, ठीक है। तो हमको ये नहीं चाहिए, हमको ए अपॉन बी ओ चाहिए, ठीक है। अब ध्यान से देखते हैं, अब मैं इस ट्राइंगल की और इस ट्राइंगल की बात कर रहा हूँ, ठीक है। ANO ये वाला ट्राइंगल और DMO ये वाला ट्राइंगल, ये दोनों ट्राइंगल की बात करो, ठीक है। क्या होगा in triangle ANO and DMO, triangle DMO, angle M is equals to angle N is equals to 90 degree, ठीक है। वो तो दोनों एल्टीट्यूड ही है तो ज़्यादा कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं, ठीक है। और दूसरा क्या होगा कि एंगल AON और एंगल DOM, ठीक है। तो हमको यहाँ पे क्लियरली दिख रहा है कि ये जो एंगल है और ये जो एंगल है ये दोनों वर्टिकली अपोजिट एंगल, तो मैंने वही लिखा है एंगल AON और angle DOM vertically opposite angle है, ये दोनों इक्वल होगा, ठीक है। बाय ए सिमिलरिटी, ये एंगल और ये एंगल, ये दोनों सिमिलरिटी से हम क्या बोल सकते हैं, ये दोनों से हम क्या बोल सकते हैं क्राइटेरिया से कि triangle ANO is similar to triangle DMO, ये वाला, ये दोनों ट्राइंगल सिमिलर है, ठीक है। अब ये दोनों ट्राइंगल सिमिलर है तो हमसे उससे पहला कंक्लूजन ही ये आ जाएगा कि AN upon DM is equal to N upon MO is equal to A upon DO। अब यहाँ पे ध्यान से देखो, AN upon DN is equal to A upon DO, by 1 and by 2 is AN upon DN को हम ए अपॉन DO से रिप्लेस कर देंगे तो हमारा आसानी से सॉल्व हो जाएगा। तो ये भी one of the important example है, इसमें आपको कॉन्सेप्ट ज़्यादा क्लियर होते हैं कि कैसे हमको ये दोनों triangles को लेना है, फिर सोचना पड़ता है ना कि हमको ये ए अपॉन DO कैसे आता है, तो हम कैसे आएगा, तो हमको उसके लिए हमने ये दोनों ट्राइंगल लिया और उसको सिमिलर प्रूव किया और हमारे काम हो गया, ठीक है। अब लास्ट एंड फाइनल एग्जाम्पल करते हैं, वो है हमारा 6.4 एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर 5, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है।
तो स्टूडेंट्स हमारे इस वीडियो का last and final example exercise 6.4 का क्वेश्चन नंबर 5 करते हैं। आपने पढ़ ही लिया होगा वो क्वेश्चन। अब इस क्वेश्चन में हमको क्या दिया है कि एक ट्रायंगल दिया हुआ है ABC। हमको क्या बोला है कि AB का जो मिड पॉइंट है वो D है, AC का मिड पॉइंट है F है, BC का मिड पॉइंट E है, ठीक है। अब इन तीनों को मिड पॉइंट का हम जब कनेक्ट करेंगे तो एक और ट्रायंगल बनेगा, ये छोटा वाला ट्रायंगल। तो हमको प्रूव क्या करना है असल में कि एरिया ऑफ ट्रायंगल, ये जो ट्रायंगल एरिया, इसका एरिया जो है DEF और एरिया ऑफ triangle ABC, इसका रेशियो क्या है हमको ये फाइंड करना है, ठीक है। अब बाय मिड पॉइंट theorem, अब ये स्टैंडर्ड में हमको अपने पढ़ाई है बाय मिड पॉइंट theorem. मैं क्या इससे बोलना चाहता हूँ कि हमारा D mid point है AB का और F हमारा मिड पॉइंट है AC का, और जब ये दोनों मिड पॉइंट को हम कनेक्ट करेंगे वो ऑटोमेटिकली ये BC के पैरेलल हो जाएगा। मैंने यहाँ पे लिख लिया है, ये मिड पॉइंट theorem से हम पता ही है हमको कि ऑटोमेटिकली DF जो है वो BC के पैरेलल होगा, ठीक है। दूसरी बात क्या है कि ये जो DF होगा ना वो BC का आधा होगा, ठीक है। तो मैंने वो भी लिखा है कि DF is equals to 1/2 of BC। ये बाय मिड पॉइंट theorem है, आप रेफर कर सकते हैं आप स्टैंडर्ड में कि अगर इसके रिलेटेड कोई वीडियो बनाया है किसी ने तो आप रेफर कर सकते हैं वो क्यों ये है। पर कि हमको ना पढ़ ही लिया है तो हमको ये सब प्रूव करने की जरूरत नहीं है, हमको ये दो चीज़ गिवन है क्योंकि ये D F और E mid point है, ठीक है। अब हम इसका सॉल्यूशन करते हैं, ठीक है। Now in quadrilateral DFC, ये जो क्वाड्रिलेटरल है DFC मैंने ये लिया है, ठीक है। अब मैं क्या कर रहा हूँ इसमें कि DE, sorry DE नहीं होगा, ये DF होगा, DF DF, ठीक है। DF is parallel to BC, ठीक है, ये पहली चीज। DF is parallel to BC हमको पहले ही बोला क्योंकि ये मिड पॉइंट है दोनों, ये जब कनेक्ट होगा तो ये ऑटोमेटिक इसके पैरेलल हो जाएगा। अब ध्यान से देखें, अगर ये इसके पैरेलल है तो DF EC के भी तो पैरेलल है, ये दोनों एक ही लाइन है, ये मैं इससे यहाँ से काट भी दूंगा तो उससे कुछ ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। तो DF is also parallel to EC, मैंने यहाँ पे therefore लिखा है, इसको मैंने 2 लिखा है, ठीक है, ये 1 होगा हमारा। अब DE ये is parallel to AC, ये पूरे का पैरेलल है तो इसका भी पैरेलल होगा, D is also parallel to FC क्योंकि ये पूरे का पैरेलल है ये, तो हमने वो लिखा है therefore DE is parallel to FC, ये 3 होगा। बाय 2 and 3 हम क्या बोल सकते हैं, क्योंकि ये दोनों पैरेलल है इसलिए क्वाड्रिलेटरल DFCE ये एक पैरेललोग्राम है, इसका शॉर्ट फॉर्म पैरेललोग्राम का ये शॉर्ट फॉर्म है, ठीक है। अब पैरेललोग्राम क्यों प्रूव किया है सही, अब इसको पैरेललोग्राम प्रूव करके हमको क्या मिलेगा, बहुत इंपॉर्टेंट चीज मिलेगी। पैरेललोग्राम की प्रॉपर्टी है कि उसके ऑपोजिट साइड्स इक्वल होते हैं पैरेललोग्राम के, ठीक है। तो क्योंकि ये पैरेललोग्राम है तो देयरफॉर ये एंगल डी और एंगल सी हमारे ऑपोजिट एंगल्स है, तो ये हमारे दोनों इक्वल हो गए, तो मैंने बोल दिया therefore FDE is equals to angle FD is equals to angle FC, ठीक है। हमको ए मान लिया because ये पैरेललोग्राम की प्रॉपर्टी है, ठीक है। Again in quadrilateral DEFA, ये हमने अभी लिया है, इसमें भी बोल सकते हैं कि D is parallel to AF, D is parallel to FD। यहाँ पे आप डायरेक्ट लिख लिया मैंने, ये पूरे का फिर ये पैरेलल ज़रूरत नहीं है, तो पहले आपको समझाने के लिए मैं आपको दिखाया था, ठीक है। तो क्या होगा, DE is parallel to AF और हमारा ये हमको मैं 4 मान लिया, और EF is parallel to DA, क्योंकि EF ये AB का भी पैरेलल, ठीक है, इसलिए ये DA का भी पैरेलल होगा, ठीक है। तो मैं ये होगा 4 and 5, by 4 and 5 we can say that therefore angle, ये दोनों एंगल, एंगल E और एंगल A, ये ऑपोजिट एंगल है क्योंकि ये भी पैरेललोग्राम है, क्योंकि ये दोनों बाय 4 एंड 5, यहाँ पे लिखना भूल गया, quadrilateral DFCE is parallelogram, ठीक है, क्योंकि ये पैरेललोग्राम है, therefore angle DEF is equals to angle DAF, ठीक है, because parallelogram, ठीक है। अब क्या करना है, अब ये हमारा B होगा, ये हमको दो चाहिए था क्योंकि ये दो चीज के का यूज करके हम ये ट्राइंगल को, ये DF जो ट्राइंगल है उसको बताएंगे कि ये सिमिलर है ABC के, क्योंकि हमको दो एंगल्स तो सिमिलर मिल ही गए, तो बाय ए सिमिलरिटी हमको ये मिलेगा। तो इसके लिए हमको पैरेललोग्राम प्रूव करना पड़ा और पैरेललोग्राम प्रूव करके हमने ये हमारा काम हो गया, ठीक है। अब रब करके आपको दिखाता हूँ आगे। बाय ए सिमिलैरिटी मतलब ये बाय ए एंड बी भी लिखना होगा पहले, by A A and B, and by A similarity we can say that triangle DEF is similar to triangle हमारा होगा E DEF है, तो हमारा E जो है वो A से रिप्लेस होगा, तो A होगा, F हमारा, D हमारा C से रिप्लेस होगा, तो CAB, CAB। Triangle DEF is similar to triangle CAB, ठीक है। अब हमारे आगे क्या होगा, ठीक है, और ये हमने सिमिलरिटी हो गया, ये हमारा काम हो गया। तब अब इसका हमको क्या यूज करना है, हमको एरिया फाइंड करना है क्योंकि हमको ये एरिया बोल रहा है। Therefore area of triangle DEF upon area of triangle ABC, ये क्या होगा लिख लेते हैं। देयरफॉर ABC नहीं लिखते, CAB लिख लेते हैं, CAB, DE upon CA the whole square is equals to हमारा होगा EF upon AB the whole square is equals to DF upon CB the whole square। ये हमने theorem इस्तेमाल किया 6.6, ठीक है, बाय theorem 6.6। अब हम रब कर लेते हैं।
बाय मिड पॉइंट theorem मैंने एक चीज लिखी थी, क्या लिखी थी कि DF is half of BC, ये हमने मिड पॉइंट theorem के समय लिखी थी, ठीक है। अब DF और BC यहाँ पे है, इससे भी ये दोनों से भी काम हो सकता है, पर हमने ये बोला है, या ये भी बोल सकते हैं D is half of AC, और ये भी बोल सकते हैं कि EF is half of AB। तो हम ये तीनों में से किसी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, हमने ये इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक है। तो therefore area of triangle DEF upon area of triangle CAB is equals to DF upon CB the whole square, ठीक है। अब क्या होगा कि DF is half of BC, ठीक है, या बोल सकते हैं BC is 2 DF, या बोल सकते हैं या BC हम यहाँ पे ले आएंगे तो DF upon BC क्या होगा 1/2 का होल स्क्वायर, ठीक है। ये BC हम यहाँ पे ले आएंगे तो DF upon BC हमारा 1/2 हो जाएगा, 1/2 का स्क्वायर क्या है 1/4। Therefore area of triangle DEF upon area of triangle CAB या ABC is equals to 1/4। Therefore इसका रेशियो क्या है 1:4 इसका आंसर हो गया। तो ये भी one of the most important example है, एग्जाम्पल है, ये एग्जाम में पूछ सकते हैं, ठीक है। तो मैं आप होप करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, आपको पूरा वीडियो अच्छे से समझ में आ जाएगा कि मैंने पूरा एरिया ऑफ सिमिलर triangles का आपको कॉन्सेप्ट समझाया, उसका मैंने आपको प्रूफ दिखाया, और इसके अलावा हमने तीन तीन एग्जाम्पल्स पढ़े जो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिससे आपको ये कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो जाए, उसका एप्लीकेशन भी आपको पता चले। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे सब दोस्तों के साथ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।